ओम शांति। आज की क्लास का टाइटल है, वाणी निर्मल हो, भावना निमित्त भावना हो और निर्माण बन के सेवा करो तो मान मिलता रहेगा। मुरली के बाद भी हम ये तीन शब्द कहते हैं और ब्रह्मा बाबा जब अव्यक्त हुए तब उनके तीन ये अंतिम शब्द थे, निमित्त, निर्माण और निर्मल वाणी। तो चलिए आज इस क्लास को हम समझते हुए अपने में धारण करते हैं कि कैसे वाणी निर्मल हो, निमित्त भावना हो और निर्माण बन के सेवा करने से मान कैसे प्राप्त होता है। बाबा बच्चों को मिलन के साथ सेवा का डबल चांस देता है, तो रिटर्न भी डबल करना होगा ना। बाबा इतना चांस देता है तो हमें भी तो रिटर्न डबल करना होगा ना बाबा को। करते हैं ना सभी, हुँ? करेंगे ना, कहें हाँ जी बाबा। अब बाबा को रिटर्न क्या चाहिए? जो बाबा ने कहा वो करो, श्रीमत पर चलना अर्थात बाबा को रिटर्न देना। मम्मा इसी एक विशेषता से नंबर वन बनी। वो सदा कहती थी, बाबा का कहना और मेरा करना। बाबा जो भी डायरेक्शन देता, मम्मा हमेशा हाँ जी कहती। बाबा ने कहा है करना ही है। बाबा और कुछ तो कहता नहीं है, सिर्फ जो श्रीमत दी है उसी पर चलो, इतना ही तो कहता है बाबा। कितना सहज बाबा हमारे से पुरुषार्थ कराता है। श्रीमत तो सभी को पता है ना, ये जो रोज हमें मुरलियाँ इतनी मिलती है, ये क्या है हमारे लिए? श्रीमत ही है ना। हमारी जीवन ही श्रीमत के आधार पर है। समझते हैं हम सभी, हमारी जीवन श्रीमत के आधार पर है। जो समझते हैं वो हाथ ऊपर करे। अच्छा, कैसे? तो देखो, अमृत वेला उठते ही तो हो, ये भी श्रीमत है। बाबा की सबसे पहली श्रीमत अमृत वेला उठना। अमृत वेले से श्रीमत मानना और उस अनुसार चलना। मुरली भी उसी विधि से सुने जो बाबा चाहता है। सुनना माना बनना। सुनने की विधि क्या कहा बाबा ने? मुरली सुनते हैं माना मुरली के जैसा अपने अंदर गुणों को अपने अंदर वैसा भरते जाते हैं, माना सुनना माना बनना। तो विशेष डबल अंडरलाइन, मुरली सुनना माना बनना। करेंगे ना सभी ऐसे? कहे हाँ जी बाबा। एक एक शब्द बाबा का कितना श्रेष्ठ है। वह बाबा का एक एक शब्द हमारे दिल में लग जाए। जिससे प्यार होता है ना, उसकी हर एक बात दिल में लग जाती, वो जैसा कहता है वैसा करते हैं। तो ये बाबा से हमारे प्यार का रिटर्न है कि बाबा की श्रीमत पर कितना चलते हैं और मुरली को सुनते सुनते कितना मानते हैं, कितना बनते हैं वैसा।
तो बाबा जो कहता है बस आंख बंद करके करते जाओ, उसमें कोई क्वेश्चन नहीं, कोई और ओपिनियन नहीं, कुछ नहीं। बाबा ने कहा श्रीमत है तो बस अपना भी दिमाग नहीं लगाना है, आंख बंद करके करते चलना है। करते हैं ना सभी ऐसा, जो समझते हैं हम श्रीमत पर पूरा पूरा आंख बंद करके चलते वो हाथ ऊपर करें, उसमें सवाल ही नहीं है कैसे करे क्या करे की बात ही नहीं। बाबा ने कहा यानी ऑलमाइटी अथॉरिटी ने कहा, तो बाबा का एक एक बोल स्पष्ट भी है और सत्य भी है। तो बाबा ने कहा और हमने किया। सदा हाँ जी का पाठ पक्का। कहे हाँ जी बाबा। सोचना तब पड़ता है जब क्वेश्चन मार्क हो, फायदा होगा या नुकसान होगा, तब सोच चलता है। लेकिन बाबा ने करके दिखाया ना, बाबा हमारे सामने प्रैक्टिकल एग्जाम्पल रहे। ब्रह्मा बाबा, ब्रह्मा बाबा हम सब के सामने एक एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल है ना बाबा, जो उस एग्जाम्पल को फॉलो करते हैं वो हाथ ऊपर करें। अच्छा अच्छा, तो शिव बाबा की मत पर बाबा ने जो कदम उठाया उससे अव्यक्त हो गए, मंजिल पर पहुंच गए। यह प्रत्यक्ष सबूत है। ब्रह्मा बाबा शिव बाबा ने जो श्रीमत दी उस पर आंख बंद करके चलने लगे, इसके लिए मंजिल तक पहुंच गए, अव्यक्त हो गए। ब्रह्मा बाबा के पास कोई एग्जाम्पल नहीं था, हमारे पास तो एग्जाम्पल है, तो उसको फॉलो करना है। तो बाबा कहते हैं तो रास्ता ठीक था तभी तो मंजिल पर पहुंचे ना। बस हमको सोचना नहीं है यह सफलता होगी नहीं होगी, ऐसा तो नहीं होगा वैसा तो नहीं होगा, सोचने की आवश्यकता नहीं। क्योंकि ये सोचते हैं माना हम अपने व्यर्थ या नेगेटिव को इसके साथ मिक्स कर देंगे तो सफलता कम होगी। जब निश्चय बुद्धि होकर पूरा चलते हैं तो बाबा गारंटी करता है। हम्म, तो सभी ऐसे निश्चय बुद्धि वाले हैं ना, कहें हाँ जी बाबा। सारे दिन की दिनचर्या श्रीमत के आधार पर सामने लाओ। अभी इस समय बाबा ने क्या कहा है, जब भी जो काम करता है ना उस समय बाबा उस समय के लिए क्या कहता है वो अपने दिमाग में लेकर आना है। भोजन के लिए बाबा ने क्या डायरेक्शन दिए है, बाबा की याद में योगयुक्त होकर भोजन बनाओ, फिर बाबा को भोग लगाओ, याद करके खाओ। हर एक चीज का डायरेक्शन है ना। कोई भी कर्मना सेवा करो तो भी कर्म योगी होके करो, सिर्फ कर्म करता नहीं, लेकिन कैसे कर्म योगी होके। तो हर एक सेवा को कर्मयोगी होकर करने वाले हैं ना। कहे हाँ जी बाबा। कर्मयोगी में क्या आता है, कर्म भी तो योग भी, दोनों का बैलेंस हो जाता है।
जो भी काम करो उसमें पहले चेक करो, यह बाबा ने किया, बाबा की श्रीमत है ये। जो श्रीमत है उसको हर कर्म के पहले स्पष्ट सामने लाओ, फिर उस अनुसार चेक करो कि जो बाबा की श्रीमत थी उस अनुसार मैंने किया। चेक करेंगे तो चेंज होंगे। कोई भी संकल्प उठना माना अपने में संशय आना, और संशय बुद्धि क्या होता है? संशय बुद्धि विनश्यंती। अपने आप में ही संशय उठता है, पता नहीं, होना तो चाहिए, होना तो है ही, होगा या नहीं, हम्म, होगा या नहीं, माना ये क्वेश्चन गे गे की भाषा ही माना संशय। अपने में पूरा निश्चय नहीं है, अपने में निश्चय है तो विजय है। एक होना ही है, दूसरा हाँ देखेंगे, कर तो रहे हैं, पता नहीं, तो कौन सा अच्छा लगता है? हम्म, एक होना ही है और दूसरी वर्डिंग्स है कर तो रहे, होगा या नहीं पता नहीं, तो कौन सा अच्छा लगता है? सभी को पहला ही अच्छा लगता है ना कि होना ही है। जो समझते हमें पहला वाला सेंटेंस होना ही है अच्छा लगता है, वो हाथ ऊपर करे। अच्छा अच्छा, मुबारक हो, क्योंकि सर्वशक्तिमान बाबा है ना, बाबा की अथॉरिटी में बहुत नशा होना चाहिए। तो सीट पर सेट हो जाओ। मास्टर सर्वशक्तिमान हूं, यह है निश्चय की सीट पर सेट होना। बिना सीट के कोई नहीं मानता। सीट के, सीट पर सेट नहीं होंगे ना तो कोई भी ऑर्डर नहीं मानेगा। तो इस देह पे भी मैं आत्मा अपने कर्म इंद्रियों द्वारा कर्म करा रही हूँ, ये ऑर्डर देंगे तो वो सहजता से मानेंगी। तो बाबा भी कहते हैं अथॉरिटी और अधिकारी, इसलिए ये दो शब्द याद रखो। अपनी अथॉरिटी याद ही नहीं है तो अपना अधिकार किस पर होगा? हमारी अथॉरिटी कर्म इंद्रियों पर है, ये याद रहे तो उस पर अधिकार होगा ना। बाबा कहते बच्चे आपकी वाणी निर्मल हो, भावना निमित्त की हो, निर्माण बन के सेवा करो। अगर निर्माण है तो मान मिलेगा, स्वमान में रहो तो मान मिलेगा। मांगने से मान नहीं मिलता। कोई मुझे मान दे, ये मांगने की जरूरत नहीं है। जितना हम अपनी स्वमान की सीट पर सेट होंगे, जितना निर्माण होकर चलेंगे, जितना दूसरों को मान देंगे, ऑटोमेटिकली वो हमें प्राप्त होगा। तो मांगने की बात नहीं है मांग को। हम्म, सभी ऐसे अनुभव किया है ना सभी ने, कहे हाँ जी बाबा। अगर संकल्प भी रखेंगे कि मुझे तो कोई पूछता ही नहीं है, मैं इतना कुछ करता हूँ, करती हूँ, देखते ही नहीं है, मैं क्या कर रही हूँ, कैसे कर रही हूँ, जैसे मैं हूँ या नहीं हूँ, किसी को पता ही नहीं पड़ता है, सेवा करके आते हैं तो भी नहीं पूछते हैं कोई, लेकिन वो नहीं पूछते कोई बात नहीं, पर बाबा की सेवा करने से खुशी रूपी अमृत तो पी लिया ना। अगर सच्ची सेवा की है तो, अगर सच्ची सेवा की है ना तो कोई पूछे, नाम करे, मान दे, ये इसकी कोई हमें अभिलाषा ही नहीं होगी, क्योंकि जैसे ही सेवा करते हैं उसका प्रत्यक्ष प्रमाण हमें क्या मिलती है? खुशी मिलती है। है ना सभी का ऐसे अनुभव? कहें हाँ जी बाबा। अभिमान वाली की, हाँ, सेवा यदि अभिमान वाली की, फिर तो उसमें कैसे क्या रिस्पेक्ट मिलेगा, सच्ची सेवा नहीं मानी जाएगी। लेकिन जब सच्चे दिल से हम सेवा करते हैं तो बाबा के प्यार का प्याला मिलता है, खुशी का प्याला कितना पीते हैं। तो बाबा ने आपको पूछ लिया, बाकी कोई ने नहीं पूछा तो क्या बात है। आखिर भी फैसला कौन करेगा, किसको क्या पद देना है, बाबा ही फैसला करेगा ना। तो हमारे को बाबा पूछने वाला है। रात्रि को सो तो जैसे बाबा मालिश कर रहा है, माथे में बहुत ताकत दे रहा है, ऐसे अनुभव करते सो जाओ। जब रात को सोए तो भी ये अनुभव करके सोना, थकान भी हो ना तो आज बाबा अच्छे से मसाज कर रहा है सिर की, तो कितना हल्का हो जाएंगे और सुबह भी उठेंगे तो इतना फ्रेश महसूस होगा ना। तो ये विशेष डबल अंडरलाइन करें इस सेंटेंस पर कि बाबा की नज़र आप पर गई। आप ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी बने तो बाबा ने पूछा ना, बाबा ने ही तो हमारे को ऐसा बनाया है। हाँ, यह पेपर आते हैं क्योंकि सेंटर में तो समान होते हैं, हुँ? क्योंकि कुछ ना कुछ पेपर्स तो सेंटर्स पर है, घर पर है, वो तो आते रहेंगे। कभी किसको ज़्यादा पूछ लेते होंगे, हमें नहीं पूछते, यह माया आती है। किसी को किसी ने ज़्यादा पूछ लिया तो माया आ जाती है कि भाई हमें क्यों नहीं पूछा, ये भी सूक्ष्म में देहभान है ना। तो समान भी आती है और बड़े छोटे में भी आती है, सेम एज वाले हो तो भी आती है, बड़े छोटे तो भी माया आती है। माया का तो काम ही एग्जाम लेना, तो एग्जाम में क्या क्यों करेंगे, क्वेश्चंस आएंगे तो यदि प्रिपेयर्ड होंगे तो उस पर फट सॉल्यूशंस देंगे ना। तो ऐसे जितना निश्चय बुद्धि होके श्रीमत पर चलेंगे तो क्वेश्चन से फ्री होंगे। तो है ना सभी निश्चय बुद्धि? कहें हाँ जी बाबा। तो समान भी आती और छोटे बड़ों में भी आती माया, लेकिन हमको यह सोचना चाहिए हम बने किसके हैं। हम कोई दीदी के, हाँ, या कोई देहधारी के तो नहीं बने ना, बाबा के बने हैं। बाबा के बने ना, सभी बाबा के बने, कहे हाँ जी बाबा। तो बाबा ने आपको पूछ लिया है ना, मेरे बच्चे कहा ना, और क्या कहेगा और क्या पूछेगा। तो बाबा बैठा है, इसलिए हमारे को कोई कमी नहीं है। बाबा ने स्वराज्य दे दिया, राजा बना दिया, और क्या पोजीशन चाहिए? बाबा ने मुझे राजा बच्चा कहा, तो यह पोजीशन कम है क्या? क्योंकि राजा से बड़ा तो कोई होता नहीं है ना। बाबा तो रोज आपकी पालना करते हैं। बस बाबा की गोद में सो जाओ, लेकिन बाबा की कोई स्थूल में तो गोदी है नहीं। गोदी माना बाबा की याद, बाबा की श्रीमत। बाबा की याद में सोएंगे तो जैसे एकदम बाबा की गोदी में सो गए, ऐसा अनुभव करते हैं ना, बाबा की याद में सोते तो जैसे एकदम बाबा की गोदी में निश्चिंत होके सो जाते हैं। जिसको ऐसा अनुभव है वो हाथ ऊपर करे। अच्छा, बाबा की याद में सोएंगे तो जैसे एकदम बाबा की गोदी में सो गए, ऐसा अनुभव होता है। एक ही टाइम पर बाबा कितनों को एक साथ सहयोग दे सकता है, वंडर है ना। पूछ सकता है, सुला सकता है, नचा सकता है, ऐसा बाबा हमको मिला है। इसलिए बाबा के साथ का फायदा उठाओ तो फीलिंग से दूर रहेंगे। किसी ने कुछ कह दिया, कर दिया, इसकी फीलिंग से दूर रहना है तो बाबा के साथ का फायदा उठाओ। कितनी सहज श्रीमत दी बाबा ने, करेंगे ना सभी ऐसे, कहे हाँ जी बाबा। बाबा मिला, भाग्य मिला, यह फीलिंग भले क्यों करे फिर हम। बाकी छोटी छोटी बातों की फीलिंग नहीं करो। फीलिंग माना फ्लू, तो क्योंकि फीलिंग करना माना दुख लेना, दुख देना। तो बाबा की श्रीमत क्या है हमारे लिए? न दुख देना है न दुख लेना है। यह आदत अपने को परेशान करती है, इसलिए परेशान नहीं होना। हम भगवान के बच्चे हैं, सर्वशक्तिवान हैं, महावीर है, शिव शक्तियां हैं। जब इस शान से परे हो जाते हैं तब परेशान होते हैं, तो परेशान कभी भी नहीं होना चाहिए। इसलिए बाबा कहते हैं कि शुद्ध संकल्पों की शक्ति से वेस्ट थॉट्स खत्म कर दो। बीते हुए अच्छे अच्छे अनुभवों को याद करो तो व्यर्थ संकल्प की लाइन कट हो जाएगी। कितनी सुंदर बात बाबा ने कही कि परेशान नहीं होना है तो क्या करना है, अपनी शान में रहना है, अर्थात स्वमान में रहना है। तो सभी सुनते हुए अपने स्वमान में स्थित है ना, अपने रूहानी शान में है। और जितना शुद्ध संकल्प हमारे अंदर होंगे तो ये शुद्ध संकल्प क्या है, वेस्ट थॉट्स को ख़त्म कर देते हैं ऑटोमेटिकली। तो हमारी स्थिति भी कैसे हो जाती है, शक्तिशाली हो जाती है। और जब स्थिति शक्तिशाली हो जाती है तो हमारे मन में सभी के लिए निमित्त भावना आती है, जो भी हम कर रहे हैं, सेवा भी कौन करा रहा है? बाबा करा रहा है, बाबा ने हमें चांस दिया, तो thanks to बाबा। और जहाँ निमित्त भावना आ जाती है, निर्माण बनकर सेवा करते हैं, तो वह वाणी में कभी भी अभिमान नहीं आएगा। सदैव मन यही मानेगा कि बाबा करा रहा है, करण करावनहार बाबा है, हम तो केवल वो जैसा श्रीमत पे चला रहा है वैसे निमित्त बनकर कर रहे हैं। ठीक है, तो आज की जो क्लास थी वो दादी गुलजार जी की 2006 की क्लास थी। बहुत सुंदर रूप से दादी हमारे सामने प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी बन के रही। और ब्रह्मा बाबा तो जैसे दादी ने भी इसमें कहा कि ब्रह्मा बाबा तो हमारे लिए नंबर वन एग्जाम्पल रहा ही है। तो ऐसे ब्रह्मा बाबा भी एक अव्यक्त हुए, गुलजार दादी भी बाप समान ऐसे ही अव्यक्त बनी। तो हम भी इन ज्ञान के रत्नों को जितना हम अपने अंदर धारण करते जाएंगे तो उनके जैसी स्थिति हम भी प्राप्त कर सकते हैं। अच्छा, ओम शांति, शुभ रात्रि। कल सुबह मिलेंगे अमृत वेला चार बजे लाइव योग, भोग, पानी चार्जिंग और मुरली के लिए, और रात्रि क्लास में ऐसे ही पौने नौ बजे जो हमारे सूक्ष्म चेकिंग भी कराएंगे, कराता है ये रात्रि क्लास, और शक्तिशाली स्थिति से, शक्तिशाली वाणी से, श्रीमत से भरपूर भी कर देता है। अच्छा, ओम शांति।